अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम Stitch Guide Foot के बारे में बात करेंगे। Stitch Guide Foot में का यूज़ ये है कि जब आप इसको गैप वगैरह देना होता है अभी दो सिलाइयों के दरमियान, तीन सिलाइयों के दरमियान या कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह करनी होती है और उसके दरमियान में इक्वल गैप देना होता है या पाइंचे वगैरह बनाने होते हैं, जैसे न्यू बिगनर्स होते हैं ख़ास तौर पर उनके लिए इक्वल गैप देना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है या डिज़ाइनिंग करनी होती है तो हमें मेज़र करके सारे निशान लगाने पड़ते हैं या लेस लगानी होती है तो उनके दरमियान सेम गैप देने के लिए हमें निशान लगाना पड़ता है। तो Stitch Guide Foot ऐसा फुट है जिसके दरमियान उस, उसके ऊपर निशान लगे होते हैं तो हमें बहुत आसानी से गैप देना, गैप देकर हम सिलाई लगा सकते हैं। हमें कोई निशान लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हमें कुछ मुश्किल नहीं आती। डिफरेंट डिज़ाइन मैंने इसमें आपको दिखाए हैं जो ये बहुत इजीली Stitch Guide Foot से हो सकते हैं। जी फ्रेंड्स, अब हम मैं आपको Stitch Guide Foot use करना सिखाती हूँ Simple Machine पे। ये Stitch Guide Foot है और आप इसको शैंक के साथ यूज़ कर सकते हैं। कुछ प्रेसर फुट ऐसे होते हैं जो विदाउट शैंक यूज़ हो जाते हैं, बट इसके लिए शैंक ज़रूरी है। आप पीछे से लीवर को प्रेस करेंगे और उसके बाद आप इसको शैंक के साथ अटैच कर सकते हैं। देखिए लीवर प्रेस किया और ये बहुत इजीली अटैच हो सकता है। आप शैंक लगाने के बाद भी इसे अटैच कर सकते हैं, लेकिन चूँकि ये Simple Machine के प्रेसर फुट नहीं है, थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए अगर आप पहले शैंक के साथ अटैच कर लें और फिर पेच के साथ इसे मशीन से लगाएं तो आपको ज़्यादा आसानी होगी। अदरवाइज़ ये पहले शैंक लगा के फिर भी Stitch Guide Foot लग जाता है Simple Machine पर बहुत ईजीली। और मैंने आपको बहुत दफ़ा कहा है, जब भी आप कोई नया फुट यूज़ करें तो पहले सुई को दो तीन दफ़ा अंदर ऊपर नीचे करके देखें कि वो आपकी मशीन में आपके पाँव के साथ सेट हो गई है। ये एंकर का धागा है जो हम अमूमन डिज़ाइनिंग के लिए शर्ट्स वगैरह पर यूज़ करते हैं। ये मैंने भी फिरकी में भर लिया है और ताकि इससे डिज़ाइन आपको डिज़ाइनिंग करके थोड़ी सी लाइंस लगा के दिखाऊँ। ये मैंने वाइट कपड़ा लिया है ताकि आपको क्लियर नज़र आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, अब मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ।
ये पहली सिलाई हम लगा रहे हैं और बहुत इजीली आप इसके दरमियान जो गैप है अपने मर्ज़ी के मुताबिक दे सकेंगे। ये एक लाइन लग गई है, ठीक है। अब हम दूसरी लाइन भी लगा के दिखाती हूँ। ये देखें, ये एंकर का धागा नीचे से। हम अमूमन जब डिज़ाइनिंग करते हैं तो हम नीचे ही धागा भरते हैं, क्योंकि और उसमें डिज़ाइनिंग करने में हमें पता होता है कि नीचे भरा हुआ धागा तो हम बैक साइड पे सिलाई लगाते हैं। अब मैं आपको दूसरी लाइन लगा कर दिखाती हूँ कि उसके दरमियान गैप <clears throat> किस तरह एक बराबर आ जाएगा। ये देखें, अब हाँ, इसके ऊपर आपने देखा होगा कि निशान बने हुए हैं। आपने जितना गैप देना है आप उस निशान का हिसाब से, निशान के हिसाब से आप गैप दे सकते हैं। ये देखें, अब हम दूसरी लाइन लगाने लगे। हमने डिज़ाइनिंग करनी होती है शर्ट्स वगैरह पर तो हमें निशान लगाने पड़ते हैं, स्पेशली उन लोगों के लिए जो बिल्कुल न्यू स्टार्ट कर रहे हैं सिलाई, जिनको भी प्रैक्टिस नहीं होती गैप वगैरह देने की। ये देखें, दोनों लाइंस के दरमियान शुरू से लेकर एंड तक इक्वल गैप है। अब मैं आपको एक और लाइन लगा के दिखाती हूँ जिसमें हम गैप ज़्यादा देंगे। ये देखें, ये अब थर्ड लाइन हम लगाने लगे हैं और इसमें हमने गैप ज़्यादा दी है और ऊपर से लेके नीचे तक जितनी हम लाइन लगाएंगे सेम गैप होगा। इसके बाद आपको इसकी पिक्चर भी दिखाऊंगी जिसमें आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि सेम गैप हुआ था। ये देखें, आपने कम देना है या ज़्यादा देना है, ये अब आप पे डिपेंड करता है। ये देखें, अगर आप कम देना चाहें तो इससे कम भी होता है और मैक्सिमम ये गैप होता है इसमें प्रेसर फुट के अकॉर्डिंग काफ़ी गैप होता है। आप इसे कम भी देना चाहें तो आप बहुत इजीली दे सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि अगर आपने कोई नई वीडियो देखनी हो, मैं आपको नए प्रेसर फुट यूज़ करना सिखाती हूँ तो आपको आसानी में देखें। ये आपको नज़र आ रहा होगा कि बिल्कुल सेम गैप है और दोनों अलग अलग गैप मैंने दिखाया है कि एक में कम फासला है और एक में ज़्यादा है और बहुत इजीली ये लग गया है। अब ये देखें। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो मैं आपसे रिक्वेस्ट है दोबारा कि काइंडली इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियोस मिलती रहें। जज़ाकल्लाह खैरन। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको stich guide foot चाहिए या कोई भी सिंपल मशीन का पाँव चाहिए तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में आपको फेसबुक का लिंक और WhatsApp नंबर वगैरह सब मेंशन किया गया है। अल्लाह हाफिज़।